Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, ये tournament का पार्ट टू वीडियो है। दोस्तों, आज इसमें मैं नॉकआउट टूर्नामेंट क्या है एंड नॉकआउट के चारों प्रकारों, single knockout, double knockout, सातवना tournament and Bagnall wild elimination tournament, इन चारों के बारे में पूरी डिटेल में बताऊंगी। दोस्तों, उसके अंदर क्या सूत्र का प्रयोग किया जाता है, कैसे फिक्सर बनाया जाता है, क्या रूल्स हैं, जो भी आपके एग्जाम से पूछे जाते हैं सभी टॉपिक्स मैं कवर करूंगी। दोस्तों, बस आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते देखिए, कोई भी डाउट नहीं रहेगा। दोस्तों, इससे पहले मैं सजेस्ट करूंगी कि आप इसके पार्ट वन वीडियो जिसमें मैंने tournament क्या है एंड tournament के कितने प्रकार होते हैं, नॉकआउट, लीग, कॉम्बिनेशन, चैलेंज के बारे में बेसिक जानकारी दिए हैं, उस वीडियो को आप जाकर के वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों, आज के टॉपिक पे चलते हैं, नॉकआउट टूर्नामेंट क्या है और कितने प्रकार का होता है, किन किन सूत्रों का प्रयोग किया जाता है सिंगल एंड डबल में। तो दोस्तों चलिए जानते हैं, बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों, यदि आपको पूरी जानकारी लेना है तो वीडियो को पूरा देखिए एंड समझते चलिए। तो दोस्तों चलिए जानते हैं नॉकआउट टूर्नामेंट या नॉकआउट या एलिमिनेशन टूर्नामेंट क्या है। दोस्तों, नॉकआउट टूर्नामेंट को sudden death, Olympic system, penetration system भी बोला जाता है। दोस्तों, नॉकआउट टूर्नामेंट में जो टीम एक बार एक बार जो टीम मैच हार जाती है वह प्रतियोगिता से बाहर हो जाती है और विजेता जो है एक भी मैच पराजित नहीं होता है। दोस्तों, इससे क्या लाभ होता है कि विजेता टीम का जल्दी निर्धारण हो जाता है, यानी कि जो टीम एक बार हार जाती है मैच में वो बाहर होता जाता है, इसलिए विजेता टीम का जल्दी निर्धारण होता है। आर्थिक दृष्टिकोण से भी अच्छा होता है, समय व धन की भी बचत होती है। इसमें दोष क्या होते हैं दोस्तों कि कभी-कभी प्रतियोगिता की मजबूत टीमें जो है कमजोर टीमों से पहले ही दौर में हार कर बाहर हो जाती हैं। जैसे मान लीजिए कोई बहुत अच्छी टीम है, पहले दौर में खेली या वो हार गई, पता चला वो बहुत आगे अच्छा कर सकती थी, इसे तो ये हानि होता है और जिससे रोमांच समाप्त हो जाता है। अब प्रत्येक टीम को प्रत्येक टीम के साथ खेलने का मौका नहीं मिलता, जिससे टीमें अपनी क्षमता का प्रदर्शन नहीं कर पाती। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे सबसे पहले नॉकआउट में किन किन सूत्रों का प्रयोग होता है चारों टूर्नामेंट मिलाकर के। सबसे पहले उसको डिस्कस कर लूंगी कि आप एक जगह उसको नोट्स बना सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करूंगी कि नॉकआउट टूर्नामेंट में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र है। तो मैचों की संख्या ज्ञात करने का नॉकआउट में सूत्र क्या होता है?
एन माइनस वन। क्या होता है? एन माइनस वन, यानी मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र एन माइनस वन। एन क्या है? कुल टीमों की संख्या, यानी कुल टीमों की संख्या में से आप एक घटा देंगे तो एन माइनस वन। मान लीजिए दोस्तों कुल टीमों की संख्या पंद्रह है तो कुल मैच कितने होंगे? तो कुल टीमों की संख्या पंद्रह है तो मैच होंगे पंद्रह minus one, N minus one, तो पंद्रह माइनस वन, चौदह मैच होंगी। दोस्तों वहीं पर डबल नॉकआउट होता है तो डबल नॉकआउट में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? वेरी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझ लीजिएगा। तो डबल नॉकआउट में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र है two N minus two, two N minus two. यदि पंद्रह ही टीम है तो कुल मैचों की संख्या कितनी होगी डबल नॉकआउट के हिसाब से? तो डबल नॉकआउट का सूत्र है टू एन माइनस टू, यानी कि दो गुणे पंद्रह माइनस टू, और पंद्रह में से दो घटाएंगे कितना बचेगा? तेरह। तो दो गुणे तेरह बराबर तेरह दूना छब्बीस, यानी छब्बीस मैच खेली जाएंगे। जब पंद्रह टीमें होंगी तो छब्बीस मैच खेली जाएंगी डबल नॉकआउट के हिसाब से। अब बात करते हैं दोस्तों कुल टीमों की संख्या ज्ञात करने का। वो तो कुल मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र था। कुल टीमों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या है कि कुल टीमों की संख्या में से आप एक जोड़ देंगे। अगर मैचों की संख्या ज्ञात करना है तो कुल टीमों की संख्या से ये घटा देंगे, और टीमों की संख्या ज्ञात करना है तो एक जोड़ देंगे। तो मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र तो आप जान लिए एन माइनस वन, और डबल नॉकआउट में टू एन माइनस टू। और कुल टीमों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र है कुल टीमों की संख्या बराबर एन प्लस वन, यानी उसमें एक जोड़ देंगे। मान लीजिए दोस्तों यदि विजेता टीम ने कुल फाइनल विजेता बनने तक यानी जीतने तक कुल उन्नीस मैच खेले तो टूर्नामेंट में कुल कितनी टीमें भाग ले रही हैं? तो अंतिम विजेता होने तक फाइनल तक उन्नीस मैच खेला है तो फाइनल टूर्नामेंट में कुल कितनी टीमें भाग ले रही हैं? तो एन प्लस वन, तो उन्नीस प्लस एक बराबर बीस। दोस्तों अब मैं बात करूंगी टीमों को बांटना। दोस्तों कोई भी टूर्नामेंट होने से पहले या टूर्नामेंट का फिक्सर बनाने से पहले टीमों को दो भागों में बांटा जाता है, ऊपरी हाफ और निचली हाफ में। तो दो भागों में बांटने के लिए हम क्या करते हैं, जब टीमों की संख्या सम होगा और विषम होगा, दोनों कंडीशन में हम अलग-अलग बांटेंगे। तो टीमों की संख्या जब सम हो तो उसका बांटने का सूत्र होता है N upon two, N upon two, ऊपर और नीचे दोनों हाफ में यही सूत्र होगा। मान लीजिए दोस्तों आपकी टीमों की संख्या जो है छः है, यानी सम संख्या है, तो हम टीमों को दो भागों में डिवाइड करेंगे। वैसे तो आप अपने दिमाग से डिवाइड कर ही लेंगे, तीन दूना छः, यानी कि तीन तीन टीमें होंगी दोनों हाफ में, ऊपर नीचे, बट वहाँ पे परीक्षा में सूत्र पूछता है तो आपको सूत्र के द्वारा निकालना आवश्यक है। तो मान लीजिए छह टीमें हैं तो ऊपरी और निचली हाफ में कितनी टीमें होंगी? तो छह टीमें हैं तो ऊपरी निचली दोनों हाफों में सूत्र का क्या प्रयोग होगा? एन अपान टू, यानी कि छः अपान टू यानी दो तिहाई छः। तो आपके ऊपर और नीचे दोनों हाफ में कितनी कितनी टीमें होंगी? तीन तीन टीमें होंगी। वहीं पर यदि टीमों की संख्या विषम होता है, ऑड नंबर होता है, मैंने तो बताया सम संख्या है, इवन नंबर हो तो क्या होगा, लेकिन जब ऑड नंबर हो, टीमों की संख्या विषम हो, तो ऊपरी और निचली हाफ में अलग अलग सूत्र का प्रयोग होता है। तो ऊपरी हाफ में विषम होने पर, ऑड नंबर होने पर क्या सूत्र का प्रयोग होता है? N plus one upon two. और निचली हाफ में क्या प्रयोग होता है? N minus one upon two. जैसे कि मान लीजिए दोस्तों सात टीमें हैं, विषम संख्या है, तो ऊपर और नीचे हाफ में कितनी कितनी टीमें होंगी? तो ऊपरी हाफ में सूत्र का प्रयोग होगा N plus one upon two, यानी सात प्लस वन अपान टू, यानी सात में एक जोड़ेंगे कितना होगा? आठ, आठ अपान टू यानी दो चौको आठ, यानी ऊपरी हाफ में चार टीमें होंगी। और निचली हाफ में कितनी टीमें होंगी? तो निचली हाफ में क्या सूत्र होता है? N minus one upon two, यानी सात माइनस वन अपान टू, यानी सात में से छह घट, एक घटाएंगे कितना बचेगा? छह, यानी छह अपान टू, यानी दो तिहाई छह कट गया। और फिर आता है कितना? तीन। तो निचली हाफ में कितनी टीमें होंगी? तीन। तो ऊपरी हाफ में चार टीमें, निचली हाफ में तीन टीमें, चार तीन सात हो गया। ठीक है, टीमों को बांटते समय ये ख्याल रखना है कि आपके ऊपर की टीमों में नीचे की टीमों से एक संख्या में ज्यादा होगा। अब बात करते हैं बाई ज्ञात करना। दोस्तों बाई ज्ञात करने के लिए क्या होता है, यानी सबसे पहले देखेंगे तो बाई दिया क्यों जाता है। बाई दोस्तों शुरू से जो tournament है उसमें जोड़ा बना रहे, यानी शुरू से अंत तक टीमों की संख्या जोड़ों में बनी रहे, इसके लिए बाई दिया जाता है। तो बाई देने का या बाई ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? तो बाई ज्ञात करने का सूत्र होता है next power of two minus one, यानी टू के पावर में जो होगा, जितना संख्या दिया गया है आपका उससे नेक्स्ट पावर ऑफ टू होगा, यानी जितना संख्या दिया गया है उससे आगे जो भी नेक्स्ट पावर ऑफ टू होगा उसी को आप लिख लेंगे और उससे टीमों की संख्या से घटा देंगे, वही आपका बाई आ जाएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे। मान लीजिए दोस्तों 25 टीमें हैं, तो 25 टीमें होने पर बाई कितना दिया जाएगा? क्वेश्चन आता है कि 25 टीमें होने पर बाई कितना दिया जाएगा। तो 25 टीमें होने पर बाई देने के लिए आप क्या करेंगे, दो का गुणा करते जाएंगे। जैसे कि हम किए दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, यानी पांच बार हम दो का गुणा किए। जहां पे आपका 25 है तो 25 से ज्यादा जहां पर भी आ जाएगा वहां पे आप रुक जाएंगे। जैसे दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, यहाँ तक 25 से कम, कम ही आया है। तो पांच बार यदि गुणा करते हैं, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस जस्ट आपका पच्चीस से ज्यादा ज्यादा आया, यानी ये नेक्स्ट पावर ऑफ टू हुआ। यानी हम दो का पांच बार गुणा किए तो हमारा नेक्स्ट पावर ऑफ टू बत्तीस आया। तो तो को क्या हो जाएगा, टू के पावर फाइव हो जाएगा, टू की पावर फाइव हो जाएगा। तो यानी टू की पावर फाइव बराबर कितना हुआ, बत्तीस। अब बत्तीस में से हम पच्चीस को घटा देंगे, आएगा कितना, सात, यानी कुल सात बाई दिए जाएंगे। यदि पच्चीस टीमें हैं तो सात बाई दिए जाएंगे। इस तरह से बाई निकाला जाता है। तो बाई तो हम निकालना जान गए। अब जानेंगे जितना बाई आया है यानी कुल बाई जितना आया है उस बाई को हम दो हाफ में कैसे डिवाइड करेंगे। दोस्तों जैसे टीमों को फिक्सर बनाने से पहले दो हाफ में यानी ऊपरी हाफ निचले हाफ में डिवाइड किया गया था, उसी प्रकार जितना कुल बाई आता है उसको भी दो भाग में ऊपरी हाफ और निचले हाफ में डिवाइड किया जाता है। तो दोस्तों बाई निकालने पर यदि बाई की संख्या सम आवे यानी इवन नंबर आवे तो बाई निकालने का सूत्र क्या होता है ऊपरी और निचली हाफ में, और बाई निकालने पर विषम आवे और नंबर आवे तो क्या सूत्र होता है, इसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे कि यदि बाई निकालने पर बाई की संख्या सम आवे यानी इवन नंबर आ गया तो हम ऊपरी और निचली हाफ में बाई देने के लिए किस सूत्र का प्रयोग करते हैं। तो सम आने पर बाई देने का सूत्र होता है एन बी अपान टू, ऊपरी और निचली दोनों हाफ में N B upon two. N B आपका कुल बाई होता है। एन बी किसको इंडिकेट कर रहा है, कुल बाई, यानी कुल बाई मान लीजिए हमारा कुल बाई जो है बाई निकालने पर आया है चार। यदि चार बाई निकलने पर आया है तो ऊपरी और निचली हाफ में कितनी कितनी बाई दिए जाएंगे। तो एन बी अपान टू यानी एन बी कितना है, चार है, तो चार अपान टू, ठीक है, चार अपान टू, तो काटेंगे कितना आएगा, दो दूना चार, यानी ऊपरी और निचली दोनों हाफ में दो दो बाई दिए जाएंगे, ठीक है, दोनों दो दो बाई दिए जाएंगे सम संख्या होने पर। यदि दोस्तों बाई निकालने पर बाई की संख्या विषम यानी और नंबर आ गया तो क्या करेंगे, तब किस सूत्र, सूत्र का प्रयोग करेंगे। तो ऊपरी हाफ में बाई देने का सूत्र होता है N B minus one upon two और निचले हाफ में N B plus one upon two, यानी ऊपरी हाफ में N B minus one upon two. मान लीजिए दोस्तों कुल बाई पांच आया है तो क्या करेंगे, एन बी माइनस ऊपरी हाफ में N B minus one upon two यानी पांच माइनस वन अपान टू, तो पांच में से चार एक घटाएंगे कितना बचेगा, चार, तो चार अपान टू यानी दो दूना चार, यानी ऊपरी हाफ में आपकी कुल बाई दिए जाएंगे दो। अब निचली हाफ में सूत्र क्या होता है, N B plus one upon two यानी पांच प्लस वन अपान टू, पांच में एक जोड़ेंगे छः आएगा तो छः अपान टू यानी दो तिहाई छः छः, यानी कि कुल निचली हाफ में बाई दिया जाएगा तीन और ऊपरी हाफ में दो। इस प्रकार हम देखें कि विषम संख्या आने पर जो निचली हाफ में बाई दिया जाएगा ऊपरी हाफ से एक संख्या में ज्यादा रहेगा, इसको भी आप ध्यान रखेंगे जिससे आपके पास गलती नहीं होगा।
दोस्तों, अब बात करेंगे बाई देने का फार्मूला है। अब तो बाई हम निकालना जान गए, ऊपरी हाफ निचली हाफ में कितना दिया जाएगा उसका सूत्र जान गए, बट बाई दिया कैसे जाएगा? ऐसे में तो किसी को भी बाई मिल जाएगा, लेकिन बाई देने का भी एक फार्मूला होता है। तो बाई देने का फार्मूला है कि फर्स्ट बाई किसको दिया जाएगा, second, third, fourth bye, six, seventh bye किसको दिया जाएगा, इसका एक फार्मूला है। तो फर्स्ट बाई दिया जाएगा लोअर टू लोअर, यानी कि लोअर टू लोअर, यानी कि निचले हाफ के सबसे नीचे वाले टीम को। सेकेंड बाई दिया जाएगा अपर टू अपर, यानी ऊपरी हाफ के सबसे ऊपरी वाले टीम को। थर्ड बाई दिया जाएगा लोअर टू अपर, यानी निचले हाफ के सबसे ऊपर वाले टीम को। फोर्थ बाई दिया जाएगा अपर टू लोअर, यानी ऊपरी हाफ के सबसे निचले वाले टीम को। इसी को हाँ दोस्तों चार के बाद फिर ये भी दोबारा रोटेट होगा, यानी अगर पांचवा बाई दिया जाएगा तो जो पहला वाला बाई है उसी से फिर से स्टार्ट हो जाएगा। चलिए इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो मान लीजिए दोस्तों नौ टीमें हैं और नौ टीमें के लिए अब अगर, अगर हम बाई निकालेंगे तो कुल बाई कितना दिया जाएगा, तो नेक्स्ट पावर ऑफ टू पहले हम निकालेंगे। तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, यहीं पे आप सात नौ से ज़्यादा आ जा रहा है, यानी दो का चार बार हम गुणा किए, यानी टू के पावर फोर आया, तो दो के बाद पावर फोर बराबर कितना आया, सोलह। सोलह में से हम नौ घटा देंगे तो बचेगा कितना, सात, यानी कुल सात बाई मिलेगा जब टीमों की संख्या नौ होगी। तो ऊपरी और निचले हाफ में कितनी कितनी बाई दिया जाएगा, तो बाई देने का फार्मूला विषम संख्या में क्या होता है अभी मैं बताई हूँ। ऊपरी हाफ में N B minus one upon two यानी सात माइनस वन अपान टू यानी छः अपान टू बराबर तीन, यानी ऊपरी हाफ में तीन बाई दिए जाएंगे। और निचले हाफ में ज्ञात करने का सूत्र होता है N B plus one upon two यानी सात प्लस वन अपान टू यानी आठ अपान टू बराबर चार, यानी निचले हाफ में चार बाई दिए जाएंगे। ठीक है, ऊपरी हाफ में तीन और निचले हाफ में चार बाई दिए जाएंगे, यानी कुल सात बाई दिए जाएंगे। तो इन सातों बाई को हम कैसे देंगे तो चलिए जानते हैं। यानी नौ टीम है तो उसमें सात बाई दिए जाएंगे, तो कैसे दिए जाएंगे। तो फर्स्ट बाई दोस्तों क्या देने का फॉर्मूला है, फर्स्ट बाई देने का फॉर्मूला है लोअर टू लोअर, यानी कि निचले हाफ के सबसे निचले वाले टीम को। तो कौन दिख रहा है पिक्चर में, नौ, नौ आपके निचले हाफ के सबसे नीचे दिख रहा है, तो ये फर्स्ट बाई हम नौ को देंगे। और सेकेंड बाई दिया जाएगा अपर टू अपर, यानी ऊपरी हाफ के सबसे ऊपरी वाली टीम को। तो ऊपरी हाफ के सबसे ऊपर टीम कौन दिख रहा है, तो एक दिख रहा है, तो एक को हम दूसरा बाई देंगे। और थर्ड बाई किसको दिया जाएगा, तो लोअर टू अपर, यानी कि निचले हाफ के सबसे ऊपरी वाली टीम को। तो लोअर लोअर हाफ में सबसे ऊपर वाला टीम कौन दिख रहा है, छः, तो छः को हम तीसरा बाई देंगे। चौथा बाई किसको दिया जाएगा, अपर टू लोअर, यानी ऊपरी हाफ के सबसे निचले वाले टीम को। तो ऊपरी हाफ के सबसे नीचे वाले टीम में कौन दिख रहा है, पांच, तो पांच को हम चौथा बाई देंगे।
अब पांचवा बाई किसको देंगे? चार के बाद पुनः रोटेट होता है तो जो बाई हम फर्स्ट बाई देने का फॉर्मूला होता है वही बाई देने का फार्मूला पांचवा बाई में हो जाएगा। तो पांचवा बाई हम किसको देंगे? लोअर टू लोअर, यानी निचले हाफ के सबसे निचले वाले टीम को। सबसे निचले टीम कौन दिख रहा है? तो आठ, क्योंकि एक नौ को हम दे चुके हैं तो आठ को हम पांचवा बाई देंगे। अब छठवां बाई किसको देंगे? जो हम सेकेंड बाई देने का फार्मूला है वही छठवां बाई देने का फार्मूला हो जाएगा, यानी अपर टू अपर, यानी ऊपरी हाफ के सबसे ऊपरी वाले टीम को। सबसे ऊपर कौन दिख रहा है? तो दो, ये को हम दे चुके हैं तो दो को हम छठवां बाई देंगे। अब सातवां बाई किसको देंगे? जो हमारा थर्ड बाई देने का फार्मूला होगा वही आपका सातवां बाई देने का फार्मूला होगा। तो सातवां बाई किसको देंगे? लोअर टू अपर, यानी निचली हाफ के सबसे ऊपर वाले टीम को। तो निचली हाफ के सबसे ऊपर कौन सा टीम दिख रहा है? सबको तो दिया जा चुका है, सेवन दिख रहा है तो सेवन को हम सेवन सातवां बाई देंगे। तो इस प्रकार दोस्तों बाई दिया जाता है। अब बात करेंगे राउंड की संख्या निकालने का सूत्र। राउंड कैसे पता करेंगे कि कितना राउंड इस मैच में होगा, इतनी संख्या है तो। तो राउंड निकालने का सूत्र होता है next power of two. Next power of two यानी टू के पावर में जितना संख्या रहेगा वही आपका राउंड होगा। मान लीजिए दोस्तों पच्चीस टीमों के लिए आप बाई निकालेंगे तो क्या होगा, कितनी बाई दिए जाएंगे, यानी दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, यानी दो का पांच बार गुणा करेंगे यानी टू के पावर फाइव आएगा, यानी बत्तीस में बत्तीस आएगा तो बत्तीस में पच्चीस घटाएंगे बचेगा सात, तो सात बाई दिए जाएंगे। यानी इसमें हम मेन बात कर रहे हैं राउंड, तो टू की पावर फाइव आ रहा है तो राउंड कितना होगा, जितना टू की पावर होगा, तो टू के पावर फाइव है तो फाइव राउंड होगा मैच में पच्चीस टीमें होने पर कितने। तो क्वेश्चन इस प्रकार से पूछता है कि यदि पच्चीस टीमें हैं तो कितने राउंड होंगे, तो पच्चीस टीमें होने पर आप सबसे पहले नेक्स्ट पावर आप टू निकालेंगे, उसमें से आप जितना आएगा टू के पावर में वही आपका राउंड होगा। दोस्तों नॉक अब बात करते हैं नॉकआउट टूर्नामेंट में पहले राउंड में होने वाली मैचों की संख्या जानने का सूत्र, यानी जब हम टूर्नामेंट कर रहे हैं तो प्रथम राउंड में कितने मैच खेले जाएंगे इसको जानने के लिए सूत्र होता है N minus number of by upon two, यानी एन में जितनी संख्या है उसमें से हम जितने भी फर्स्ट राउंड में बाई दिया गया है उसको घटा देंगे और जितना आएगा उससे भाग दे देंगे, आपका पहले राउंड में होने वाले मैचों की संख्या ज्ञात हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका नॉकआउट टूर्नामेंट से रिलेटेड महत्वपूर्ण सूत्र और टॉपिक्स जो आपकी वेरी इंपॉर्टेंट है, यही सब एग्जाम्स में पूछा जाता है। दोस्तों इसको आप अच्छे से नोट्स बना लीजिए, ऐसा किसी ने नहीं बताया होगा एक जगह सभी सूत्रों को दोस्तों, इसलिए आप इसको अच्छे से नोट्स बना करके अच्छे से रख लीजिए। दोस्तों अब मैं बात करूंगी नॉकआउट टूर्नामेंट के चारों प्रकारों के बारे में और उनका फिक्सर बनाने के बारे में, इन सबको विस्तार से बताऊंगी। बस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते जाइए दोस्तों, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, क्योंकि कुछ जानने के लिए आपको समय देना ही पड़ता है। तो दोस्तों मैं कोशिश की हूँ कि जल्दी से जल्दी और कम टाइम में इसको समाप्त किया जाए, बट आपको समझना भी आवश्यक है।
तो चलिए जानते हैं नॉकआउट टूर्नामेंट के चारों प्रकारों के बारे में। ये चार प्रकार कौन कौन से होते हैं? पहला है सिंगल नॉकआउट या सिंगल एलिमिनेशन टूर्नामेंट, दूसरा है सांत्वना टूर्नामेंट प्रकार वन, प्रकार टू जिसे कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट भी बोला जाता है, तीसरा है डबल नॉकआउट या डबल एलिमिनेशन टूर्नामेंट, चौथा है Bagnall wild एलिमिनेशन टूर्नामेंट जिसे मुलर एंडरसन प्रेबेक मेथड भी बोला जाता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट के बारे में। दोस्तों सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट में प्रत्येक टीम एक मैच हारने के बाद प्रतियोगिता से बाहर हो जाती है। यहीं पे डबल नॉकआउट होता तो प्रत्येक टीम दो मैच हारने के बाद प्रतियोगिता से बाहर होती। तो सिंगल नॉकआउट में प्रत्येक टीम एक मैच हारने के बाद प्रतियोगिता से बाहर हो जाती है। तो अब इसके सभी सूत्रों के बारे में मैं तो बता चुकी हूँ, अब बताऊंगी इसका फिक्सर कैसे बनाया जाता है। तो फिक्सर बनाते समय आप सभी सूत्रों का प्रयोग होते देखने के बाद आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो मान लीजिए दोस्तों चौदह टीमें हैं, तो चौदह टीमें का आप फिक्सर कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, मैचों की संख्या ज्ञात करेंगे। चौदह टीमें हैं तो कितनी मैचें होंगी? तो मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र होता है एन माइनस वन, यानी कि चौदह माइनस वन यानी तेरह टीमें, तेरह मैचें होंगी चौदह टीमें होने पर। फिर क्या देखेंगे कि ऊपरी हाफ में और निचले हाफ में कितनी टीमें होंगी, टीमों को बांटेंगे। तो ऊपरी हाफ और निचले हाफ में टीमों की संख्या बांटने का सूत्र होता है यही, यानी कि यहाँ पे चौदह जो है सम संख्या है, तो सम संख्या के लिए ऊपरी और निचली हाफ में बांटने का सूत्र होता है एन अपान टू, यानी कि चौदह अपान टू बराबर सात, यानी सात सात टीमें होंगी ऊपरी और निचले हाफ में। आप निचले और ऊपरी हाफ में बांटने के बाद आप देखेंगे कि कुल कितना बाई होगा, यानी चौदह टीमें हैं तो बाई कितना दिया जाएगा। तो उसके लिए आप next power of two minus N ये सूत्र होता है निकालने का बाई। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले नेक्स्ट पावर ऑफ टू निकालेंगे। तो चौदह टीमों के लिए नेक्स्ट पावर ऑफ टू क्या होगा, तो जहाँ पे चौदह से ज़्यादा संख्या आएगा वहीं पे आप रुक जाएंगे, दो का गुणा करते चले जाएंगे। तो दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, यानी दो का चार बार गुणा करेंगे, यानी टू के पावर फोर होगा। तो टू के पावर फोर बराबर कितना होगा, सोलह। सोलह में से चार घटा देंगे, बचेगा दो, यानी कुल बाई दिया जाएगा दो। अब कुल बाई तो आप निकाल लिए, दो दिया जाएगा, लेकिन अब बाई को भी ऊपरी और निचले हाफ में कैसे बांटेंगे? तो ऊपरी हाफ में बाई की संख्या ज्ञात करने का सम संख्या होने पर सूत्र होता है एन बी अपान टू। तो क्या हो जाएगा, दो अपान दो, यानी दो एकम दो, यानी एक बाई दिया जाएगा ऊपरी और निचली दोनों हाफों में, दोनों हाफ में यही सूत्र प्रयोग होगा। तो दोनों हाफों में वन वन बाई दिया जाएगा। आप देखेंगे कि आप बाई देंगे कैसे, बाई देने का फॉर्मूला क्या है निचली और ऊपरी हाफ में, यानी कुल बाई आपका दो आया है, ऊपर और नीचे एक एक बाई दिया जा रहा है। तो बाई देने का भी फार्मूला मैंने बताई थी कि first by lower to lower, second by upper to upper, third by lower to upper, Fourth by upper to lower यही सूत्र होता है। तो यहाँ पे दो बाई सिर्फ दिया जा रहा है, ऊपर हाफ में एक और निचली हाफ में दो। तो हम क्या देंगे, तो चौदह टीम को दो भागों में बांटा गया है। तो फर्स्ट बाई हम देने का फॉर्मूला क्या है, लोअर टू लोअर, यानी कि निचली हाफ के सबसे निचले वाले टीम को। तो निचली हाफ के सबसे निचले वाले टीम में कौन दिख रहा है, चौदह, तो चौदह को हम फर्स्ट बाई देंगे। दूसरा बाई किसको दिया जाएगा, अपर टू अपर, यानी कि ऊपरी हाफ के सबसे ऊपरी वाली टीम को। तो चौदह टीमों में चौदह हमारा जो दिख रहा है, सब चौदह टीमों में जो पहला नंबर दिख रहा है वो हमारा सबसे ऊपर के सबसे ऊपरी वाले टीम में दिख रहा है। तो सब एक नंबर को हम दूसरा बाई देंगे। तो दोस्तों इस प्रकार आप इस पूरे फिक्सर को तैयार करेंगे। उसके बाद क्या होता है कि जिस टीम को बाई दिया गया है वह अपना पहले राउंड का मैच नहीं खेलेगा, अन्य टीमों को पहले राउंड में खेलने का खेलना पड़ता है और दूसरा राउंड के मैचों के लिए जो बाई दी गई है वो दूसरे राउंड में खेलेंगे, पहले राउंड में नहीं खेलेंगे। पहले राउंड के विजेताओं के साथ वो खेलेंगे। इसी तरह अन्य राउंड के मैच ऊपर से विजयी दूसरे राउंड की जोड़ों के साथ खेलते जाएंगे और यह क्रम अंतिम राउंड तक चलता रहेगा। और अंतिम राउंड में जो विजयी टीम होगी वही नंबर वन टीम घोषित की जाएगी, यानी वही विजयी टीम घोषित होगी। ये तो था चौदह टीमों के लिए सम संख्या होने पर। अब विषम संख्या होगा तो, तो कैसे करेंगे, उसके लिए भी हम फिक्सर बना के देख लेते हैं। मान लीजिए दोस्तों नौ टीमें हैं, तो नौ टीमें होने पर सबसे पहले देखेंगे कि मैचों की संख्या कितनी होगी। तो मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र एन माइनस वन यानी कि नौ माइनस वन बराबर आठ टीमें होंगी। नौ टीमें नौ टीमें होने पर आठ मैचें होंगी। तो तो मैचों की संख्या कितनी होंगी, आठ मैचें होंगी। अब ऊपरी और निचले हाफ में टीमों को बांटेंगे तो विषम संख्या होने पर सूत्र क्या होता है, ऊपरी हाफ में N plus one upon two यानी कि नौ प्लस वन अपान टू यानी कि दस अपान टू यानी कि दो पंचे दस यानी पांच टीमें ऊपरी हाफ में होंगी। निचले हाफ में ज्ञात करने का सूत्र होता है N minus one upon two यानी नौ माइनस वन अपान टू बराबर आठ, नौ में एक घटा देंगे बचेगा आठ, आठ अपान टू, दो दो चौका आठ यानी चार टीमें होंगी निचले हाफ में। अब टीमों को तो हम बांट लिए, अब कुल बाई कितना दिया जाएगा इसको ज्ञात करेंगे। तो बाई देने का सूत्र होता है next power of two minus N, यानी कि नौ टीमें हैं तो इसके लिए सबसे पहले नेक्स्ट पावर ऑफ टू निकालेंगे। तो नेक्स्ट पावर ऑफ टू क्या होगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, यानी कि जहाँ पे नौ से ज़्यादा संख्या आएगी वहीं पे रुक जाएंगे। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, सोलह आपका नौ से ज़्यादा आया यहीं पे रुक जाएंगे। तो कितनी बार गुणा किए हम, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, चार बार गुणा किए दो का, यानी टू की पावर कितना आया चार, तो टू की पावर चार बराबर सोलह, सोलह माइनस नौ यानी सात कुल बाई दिया जाएगा।
ठीक है, अब कुल बाई सात दिया गया। अब इस बाई को ऊपरी हाफ निचले हाफ में डिवाइड करेंगे तो ऊपरी हाफ में बाई देने का सूत्र जब विषम संख्या हो तो क्या होता है, N B minus one upon two, यानी कि सात माइनस वन अपान टू, सात में से एक घटाएंगे बचेगा छः, तो छः अपान टू बराबर तीन, यानी दो तिहाई छः, यानी ऊपरी हाफ में कितनी बाई दिए जाएंगे, सात बाई होने पर तीन। और निचले हाफ में बाई की संख्या ज्ञात करने का सूत्र होता है विषम संख्या होने पर N B plus one upon two, यानी सात प्लस वन अपान टू बराबर सात में एक जोड़ेंगे हो जाएगा आठ, यानी आठ अपान टू, यानी दो चौका आठ, यानी कुल बाई निचले हाफ में बाई दिया जाएगा चार। अब इन सातों बाई को जो सात बाई दिया गया है, कुल बाई सात है, ऊपरी हाफ में तीन बाई दिया गया है, निचली हाफ में चार बाई दिया गया है। इस बाई को हम आ, कैसे देंगे ऊपरी और निचली हाफ में, तो इसके देने का सूत्र मैंने बताया है और दो बार इसका एग्जाम्पल भी दे चुकी हूँ। तो first by lower to lower, second by upper to upper, third by lower to upper, fourth by upper to lower, यही दोबारा से रोटेट होता जाता है। तो हम जैसे कि नौ टीमें हैं तो इसमें बाई दिया गया है कुल बाई सात, ऊपरी हाफ में तीन बाई, निचले हाफ में चार बाई। तो इसके लिए तो फर्स्ट बाई किसको दिया जाएगा, फर्स्ट बाई दिया जाएगा लोअर टू लोअर, यानी निचले हाफ के सबसे निचली वाली टीम को। सबसे नीचे कौन दिख रहा है, नौ, नौ को हम फर्स्ट बाई देंगे। और सेकेंड बाई किसको देंगे, अपर टू अपर, यानी कि ऊपरी हाफ के सबसे ऊपर वाली टीम को। तो ऊपरी हाफ के सबसे ऊपर एक दिख रहा है तो एक को हम दूसरा बाई देंगे। थर्ड बाई किसको दिया जाएगा, लोअर टू अपर, यानी निचले हाफ के सबसे ऊपर वाले टीम को। तो निचले हाफ के सबसे ऊपर वाले टीम में छह दिख रहा है तो छह को हम तीसरा बाई देंगे। अब चौथा बाई हम किसको देंगे, अपर टू लोअर, यानी ऊपरी हाफ के सबसे निचले वाले टीम को। तो ऊपरी हाफ के सबसे निचले वाले टीम में पांच दिख रहा है तो पांच को हम चौथा बाई देंगे। अब पांचवा बाई किसके देंगे, जो हमारा फर्स्ट बाई फिर रोटेट होगा, तो जो हमारा फर्स्ट बाई देने का फॉर्मूला होगा वही पांचवा बाई देने का फॉर्मूला होगा, लोअर टू लोअर, यानी वो निचले हाफ के सबसे निचले वाले टीम में कौन दिख रहा है, नौ को हम दे चुके हैं तो आठ दिख रहा है तो आठ को हम पांचवा बाई देंगे। अब छठवां बाई किसके देंगे, जो फार्मूला हमारा सेकेंड बाई देने का सूत्र होगा वही छठवां बाई देने का, यानी अपर टू अपर, यानी ऊपरी हाफ के सबसे ऊपरी वाले टीम में कौन दिख रहा है, एक को हम दे चुके हैं तो दो दिख रहा है, दो को हम छठवां बाई देंगे। अब सातवां बाई किसको देंगे, जो हमारा थर्ड बाई देने का सूत्र होगा वही सातवां बाई देने का सूत्र होगा, लोअर टू अपर, यानी निचली हाफ के सबसे ऊपरी वाले टीम को। तो निचली हाफ में सभी को दिया जा चुका है, बचा है सात, तो सात सबसे ऊपर वाले टीम होगा तो इसको हम सातवां बाई देंगे। तो इस प्रकार दोस्तों रोटेट होता रहेगा। इसी प्रकार इसमें भी जो जिसको बाई दिया गया वो फर्स्ट राउंड में नहीं खेलेगा, सेकेंड राउंड में पहले राउंड के विजेताओं के साथ खेलेगा। इसी प्रकार वो अंतिम राउंड तक खेलता जाएगा और अंतिम विजेता घोषित होने तक। इस प्रकार विजेता टीम एक भी मैच नहीं हारती है। अब नॉकआउट टूर्नामेंट के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम बताएंगे। दोस्तों, जैसा कि बात आता है अगले दौर में खिलाड़ियों द्वारा टीम द्वारा न खेलना। मान लीजिए दोस्तों, यदि अगले दौर में कोई खिलाड़ी, कुछ खिलाड़ी कहते हैं कि अब हम नहीं खेलेंगे, तो न खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या के बराबर उस दौर में बाई दी जाती है। यानी जितना खिलाड़ी नहीं खेलने के लिए तैयार हैं उतनी की संख्या में हम उस टीमों या मैं खिलाड़ियों की संख्या में से हम बाई दे देते हैं, जिससे अंतिम तक जोड़े बने रहें। तो दोस्तों, अगर मान लीजिए चार खिलाड़ी तीसरे दौर में दूसरा दौर जीतने के बाद नहीं खेलने का निर्णय लेते हैं, तो बत्तीस में से चार अट्ठाईस खिलाड़ी खेलने के लिए तैयार हैं, तो अट्ठाईस में से चार खिलाड़ियों को हम बाई दे देंगे, जिससे कि इस दौर में टीमों की संख्या टू की पावर में बनी रहे अंतिम राउंड तक। एंड दोस्तों, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है नॉकआउट का फिक्सर चार भागों यानी चार क्वार्टर्स में बनाना। दोस्तों, यदि टीमों की संख्या अधिक हो जाती है, यानी कि लगभग सोलह या सोलह से अधिक है, तो उसको दो हाफ में डिवाइड न करके चार क्वार्टर्स में बांटना ज़्यादा अच्छा माना जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्लासिकल टूर्नामेंट। दोस्तों, यदि भाग ले रही टीमों की संख्या पावर ऑफ टू के रूप में हो तो इस प्रकार के टूर्नामेंट को क्लासिकल टूर्नामेंट कहा जाता है। पावर ऑफ टू का मतलब टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव, यानी कि टीमों की संख्या चार, आठ, सोलह, बत्तीस, चौंसठ के रूप में आए। तो ऐसे क्लासिकल टूर्नामेंट, जब क्लासिकल टूर्नामेंट होगा तो अपर व लोअर हाफ में टीमों की संख्या बराबर होगा, कोई बाई नहीं दिया जाएगा। जैसे चार टीमें हैं या आठ टीमें हैं तो आठ टीमों में कोई बाई नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अपर और लोअर हाफ में इसमें टीमों की संख्या बराबर होगी और कोई बाई नहीं दिया जाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है कि क्लासिकल टूर्नामेंट होने पर अपर और लोअर हाफ में टीमों की संख्या सम होगा और कोई बाई नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है सीडिंग क्या होता है, ये बहुत बार पूछता है दोस्तों, बहुत ट्रेंडिंग में रहता है। तो दोस्तों, नॉकआउट टूर्नामेंट के रोमांच को बनाए रखने के लिए अच्छी टीमों को अलग-अलग हाफ या क्वार्टर या समूह में रखना ही सीडिंग कहलाता है। अच्छी टीमों को पहले ही राउंड में आपस में टूर्नामेंट को नकारा जा सके, जिससे कि हमारी अच्छी टीमें अगले राउंड में खेलें और वो विजयी हो सके। इसलिए दोस्तों, सीडिंग देने के लिए टीमों के उनके पूर्व प्रदर्शन के आधार पर बाई वाले स्थान पर ही रखा जाता है कि वो पहले राउंड में जिसको बाई दिया जाता है वो नहीं खेलता है, इसलिए उन टीमों के पूर्व प्रदर्शन के आधार पर बाई वाले स्थान पर उनको रखा जाता है।
अच्छी टीमों को। इसके अलावा दोस्तों अन्य जो टीमें होती हैं उन्हें सीडिंग, जिन्हें सीडिंग नहीं दिया गया है उन्हें लॉटरी के आधार पर रेंडम तरीके से फिक्सर में रखी जाती है। दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि सीडिंग हमेशा पावर ऑफ टू वाली टीम को ही दी जाती है, जैसे दो, चार, आठ, सोलह, बत्तीस, इस प्रकार के जो पावर ऑफ टू में टीमें होंगी उनको ही सीडिंग दिया जाता है। सीडिंग की अधिकतम संख्या दोस्तों चार दी जा सकती है। सीडिंग की अधिकतम संख्या चार दी जा सकती है। यदि सीडिंग की संख्या चार से अधिक हो तो टीमों को ग्रुपों में बांट दिया जाता है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्पेशल सीडिंग या सुपर सीडिंग। टूर्नामेंट के रोमांच को और अधिक बनाए रखने के लिए टीमों को सुपर सीडिंग दी जाती है। यदि टीमों की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाती है तभी इसका प्रयोग किया जाता है। सुपर सीडिंग प्राप्त अच्छी टीमें सीधे अगले राउंड यानी क्वार्टर फाइनल में खेलती हैं। ये आपको ध्यान रखना जरूरी है कि सुपर सीडिंग प्राप्त अच्छी टीमें सीधे अगले राउंड या क्वार्टर फाइनल में खेलती हैं। दोस्तों ये तो था सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट के सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब बात करते हैं नॉकआउट टूर्नामेंट के दूसरे प्रकार सांत्वना टूर्नामेंट, जिसे कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट भी कहते हैं। दोस्तों कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट या सांत्वना टूर्नामेंट वो होता है जो नॉकआउट टूर्नामेंट में, सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट में हारी हुई टीम होती है, उन हारी हुई टीमों को सांत्वना देते हुए उन्हें उन्हें पुनः खेलने का मौका देकर उन्हें अपने कौशल का प्रदर्शन करने का एक और अतिरिक्त मौका प्रदान किया जाता है। दोस्तों ये दो प्रकार का होता है, प्रकार वन और प्रकार टू।
सबसे पहले मैं प्रकार वन की बात करूंगी। दोस्तों प्रकार वन में क्या होता है कि सबसे पहले सिंगल नॉकआउट प्रतियोगिता आयोजित किया जाता है। उसके बाद फिर सिंगल नॉकआउट के प्रथम राउंड में जो हारी हुई टीमें होती हैं वे तथा वे सभी टीमें जिन्हें प्रथम राउंड में बाई दिया गया है और वे दूसरे राउंड में हार गई हों, तो दोनों को मिला करके इस प्रकार इन टीमों को बचे हुए समय में लॉटरी पद्धति का प्रयोग करके एक और टूर्नामेंट का आयोजन किया जाता है और उसे ही सांत्वना प्रकार वन कहा जाता है। इसमें जो टीम विजयी होती है उसे सांत्वना विजेता और कहा जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए यानी ग्यारह टीमें का कंसोलेशन टूर्नामेंट हो रहा है तो उसका पहले हम सिंगल नॉकआउट कराएंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि कितनी टीमें पहले राउंड में हारी हैं और कितनी टीमें दूस, दूसरे राउंड में जो जिनको पहले राउंड में बाय मिला है हारी हैं, तो उनको फिर जैसे कि मान लीजिए पहले राउंड में ग्यारह टीमें का नॉकआउट कराया गया तो पहले राउंड में कौन कौन सी टीमें प्रथम राउंड में हारी हैं, तीन, पाँच और नौ। और दूसरे राउंड में जिन्हें बाय दिया गया है प्रथम राउंड में, दूसरे राउंड में हारी हुई टीमें कौन कौन सी हैं, दो, छः, आठ, दस। यानी कि कुल हारी हुई टीमें कौन कौन सी हैं, दो, तीन, पाँच, छः, आठ, नौ, दस, यानी कुल हारी हुई टीमें कितना है, सात। और सात टीमें हारी है तो इनका फिर से हम
नॉकआउट कराएंगे। इनका फिर से हम नॉकआउट कराएंगे हारी हुई टीमों का। तो इसको कराने पर जो टीमें इसमें विजेता होंगी वे कंसोलेशन विजेता कहलाएंगी। जो टीमें इसमें विजेता होंगी उसको कंसोलेशन विजेता कहा जाएगा। और सब नियम दोस्तों वही नॉकआउट की तरह है। जिन टीमों को दोस्तों ये एक और ध्यान रखने वाली बात है कि जिन टीमों को पहले नॉकआउट टूर्नामेंट में बाई मिल रखी है उन्हें बाई की प्राथमिकता नहीं दी जाएगी। मान लीजिए पहले नॉकआउट ग्यारह टीमों का हुआ, उसमें जिनको बाई दिया गया है उनको फिर से जितनी हारी हुई टीमें हैं फिर से उनका नॉकआउट किया जाएगा, तो उन बाई दी हुई टीमों को उनमें बाई नहीं दिया जाएगा, उनको बाई की प्राथमिकता नहीं दी जा, दिया जाएगा, दूसरी टीमों को बाई की प्राथमिकता दिया जाएगा। अब बात करते हैं प्रकार टू की। दोस्तों प्रकार टू में क्या होता है कि सभी दौरों में हारी हुई पहले नॉकआउट, प्रकार टू में क्या होता है, इसमें भी पहले सिंगल नॉकआउट आयोजित करेंगे, उसके बाद सभी दौरों में हारी हुई टीमों को शामिल किया जाता है और उप विजेता या दूसरे विजेता का निर्माण किया जाता है। तो सबसे पहले नॉकआउट का आयोजन किया जाएगा इसके लिए, और इसकी विजेता को नंबर वन विजेता कहेंगे। फिर उप विजेता या तीसरे नंबर की विजेता टीम की खोज के लिए प्रकार टू का आयोजन होगा। इसमें सबसे पहले क्या किया जाता है प्रकार टू में कि इसमें पहले प्रत्येक राउंड की हारी हुई टीमों को अलग-अलग क्रमवार लिख लिया जाता है। जैसे कि मान लीजिए नौ टीमों का हम नॉकआउट कराए, नौ टीमों में हम अलग-अलग चारों राउंड के सभी टीमों के हारी हुई टीमों को लिख लिए। जैसे प्रथम राउंड में चार और आठ, दूसरे राउंड में दो तीन सात दस संख्या वाली, और तीसरे राउंड में एक और छः, और चौथे राउंड में पाँच वह टीम हारा है। तो इनको सभी को अलग-अलग लिख लेंगे। फिर दो विधियों में से किसी एक विधि को फिक्सर बनाने के लिए अपनाई जाती है। प्रथम विधि क्या होती है कि क्या सबसे पहले कैसे बनाई जाती है, प्रथम और द्वितीय राउंड में हारी हुई टीमों के संख्या के आधार पर दो विधियों का प्रयोग किया जाता है। तो इसकी स्थिति वन क्या होती है, प्रथम विधि क्या होती है कि पहले राउंड में दूसरे राउंड की हारी हुई टीमों की संख्या से कम होने पर, यानी कि पहले राउंड में जो टीमें हारी हैं और दूसरे राउंड में जो टीमें हारी हैं उससे कम है, तब पहली स्थिति बनती है। तो इसमें क्या होता है कि पहले राउंड में जब दूसरे राउंड से कम हारी हुई संख्या है तो पहले और दूसरे राउंड को मिला करके पहले और द्वितीय राउंड को एक जगह रख करके tournament तीसरे राउंड की संख्या के बराबर होने तक खेला जाता है। फिर तीसरे से बदलते हुए चौथे तक विजयी घोषित होने तक किया जाता है। जो विजेता होता है उसे उपविजेता और हारी हुई टीम को तीसरा स्थान दिया जाता है। और द्वितीय स्थिति में क्या किया जाता है, जब पहले राउंड में दूसरे राउंड की हारी हुई टीमों की संख्या से ज़्यादा है तो पहले राउंड में हारी हुई टीम से प्रतियोगिता दूसरे राउंड के बराबर होने तक किया जाएगा। फिर दूसरे राउंड से बदलते हुए विजेता टीम होने तक प्रतियोगिता कराई जाएगी। जो टीम जीतेगी उसे द्वितीय स्थान, उप विजेता को तृतीय स्थान दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका कॉन्सोलेशन विजेता tournament प्रकार वन और प्रकार टू। अब बात करते हैं नॉकआउट टूर्नामेंट के तीसरे प्रकार की, जिसका जो है डबल नॉकआउट या डबल एलिमिनेशन टूर्नामेंट। दोस्तों डबल नॉकआउट टूर्नामेंट वो होता है, इसमें जो है प्रत्येक टीम दो बार मैच पराजित होने के बाद ही टूर्नामेंट से बाहर होता है। जबकि आपने सिंगल नॉकआउट में क्या पढ़ा था कि प्रत्येक टीम एक बार मैच पराजित होने पर ही टूर्नामेंट से बाहर होता है, जबकि डबल नॉकआउट में प्रत्येक टीम दो बार मैच पराजित होने पर ही टूर्नामेंट से बाहर होता है। सिंगल नॉक दोस्तों ये क्या होता है कि सिंगल नॉकआउट विजेता को वास्तविक विजेता तय करने के लिए, जो हमारा सिंगल नॉकआउट विजेता है उसको वास्तविक विजेता तय करने के लिए कॉन्सोलेशन टूर्नामेंट के विजेता से खेलना पड़ता है। यानी कि जो सिंगल नॉकआउट विजेता है उसको वास्तविक विजेता तय करना है कि क्या वो सच में वास्तविक विजेता है, क्या अगली बार भी खेलेगा तो वो जीत सकता है। तो सिंगल नॉकआउट के विजेता को कॉन्सोलेशन विजेता के साथ खेलना पड़ता है। तो मान लीजिए नॉकआउट विजेता ए है, यानी ये दो बार मैच खेला है, और कॉन्सोलेशन विजेता यम है, ये एक बार मैच पराजित हुआ है, और ये दोनों को हम फिर से नॉकआउट कराएंगे, यानी डबल नॉकआउट हो गया। तो इसमें जो विजेता होगा, यानी नॉकआउट विजेता को और कॉन्सोलेशन विजेता को पुनः पुनः नॉकआउट कराएंगे, इस, इसमें से जो विजेता होगा वही डबल नॉकआउट विजेता यानी वास्तविक विजेता कहलाएगा। मान लीजिए दोस्तों यदि ए विजयी हो गया, यानी कि नॉकआउट विजेता है ए, यानी दो बार मैच जीता है, तो मैच समाप्त हो जाएगा, यानी वास्तविक विजेता घोषित हो जाएगा। यदि कॉन्सोलेशन विजेता जो यम है वो विजयी हो गया तो वह एक ही बार मैच पराजित हुआ है, तो क्या होगा, ए और यम के बीच पुनः मैच होगा, क्योंकि यम एक ही बार मैच पराजित हुआ है और इसके बाद पश्चात जो जीतेगा वह विजेता होगा। दोस्तों जैसा कि खेले गए मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र डबल नॉकआउट में क्या होता है, two N minus two, two N minus two, जबकि सिंगल नॉकआउट में क्या होता है, मैचों का मैचों की संख्या ज्ञात करने का N minus one, double knockout में टू एन माइनस टू।
यानी एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं। दोस्तों, यदि नॉकआउट टूर्नामेंट में कुल 11 टीमें भाग ले रही हैं तो डबल नॉकआउट विधि से कुल कितने मैच खेले जाएंगे? मान लीजिए टीमों की संख्या 11 है, टीमों की संख्या एन बराबर 11 है, तो सूत्र क्या है? टू एन माइनस टू यानी टू ग्यारह माइनस टू यानी दो गुणे ग्यारह में से दो घटाएंगे बचेगा नौ, दो गुणे नौ यानी नौ दूना अठारह यानी कि कुल ग्यारह मैच अठारह मैच खेले जाएंगे, कुल अठारह मैच खेले जाएंगे ग्यारह टीमें होने पर डबल नॉकआउट के हिसाब से। एक दोस्तों एग्जाम्पल और देते हैं जिससे आप ध्यानपूर्वक हल कीजिएगा। दोस्तों यदि नॉकआउट टूर्नामेंट में कुल 18 टीमें भाग ले रही हैं तो सिंगल नॉकआउट व डबल नॉकआउट में अलग अलग कुल कितने मैच खेले जाएंगे व सिंगल व डबल नॉकआउट दोनों को मिलाकर कितने मैच खेले जाएंगे। तो दोस्तों इस एग्जाम्पल को इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आप सिंगल नॉकआउट डबल नॉकआउट दोनों को एक साथ हल करेंगे तो आपको हमेशा के लिए सूत्र याद हो जाएगा। तो ग्यारह टीमें अठारह टीमें हैं तो सिंगल नॉकआउट में कितने मैच होंगे, डबल नॉकआउट में कितने मैच होंगे और दोनों को मिला करके कितने मैच होंगे। तो सिंगल नॉकआउट में कितने मैच होंगे, तो सिंगल नॉकआउट का मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र एन माइनस वन यानी अठारह माइनस वन बराबर सत्रह मैच होंगी। डबल नॉकआउट में टू एन माइनस टू बराबर टू अठारह माइनस टू यानी दो गुणे सोलह बराबर बत्तीस यानी कुल डबल नॉकआउट में बत्तीस बत्तीस मैच होंगी यानी सिंगल प्लस दोनों को मिलाकर सत्रह प्लस बत्तीस बराबर उनचास मैच कुल होंगी। ये तो था डबल नॉकआउट या डबल एलिमिनेशन टूर्नामेंट। अब बात करते हैं नॉकआउट टूर्नामेंट के चौथे प्रकार जिसको Bagnall wild एलिमिनेशन टूर्नामेंट कहा जाता है। दोस्तों ये जो होता है इसको मुलर एंडरसन प्लेबैक मेथड भी कहा जाता है। कई बार पूछा जाता है कि किस टूर्नामेंट को मुलर एंडरसन प्लेबैक मेथड कहा जाता है। दोस्तों सिंगल ये जो Bagnall wild एलिमिनेशन टूर्नामेंट है ये सिंगल नॉकआउट का ही मॉडिफिकेशन रूप हो, रूप होता है। कहने का तात्पर्य बार बार इसमें सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट होता है। इसमें प्रथम तीन स्थानों का निर्धारण किया जाता है। यह भी पूछा जाता है कि किस टूर्नामेंट में तीन स्थानों का निर्धारण किया जाता है, तो Bagnall wild एलिमिनेशन टूर्नामेंट में। इसमें प्रथम स्थान उसका होता है, प्रथम स्थान सिंगल नॉकआउट में विजयी टीम को दिया जाता है और द्वितीय स्थान किसको दिया जाता है, यानी कि जो सिंगल नॉकआउट में विजयी टीम हुआ है यानी जो प्रथम स्थान विजयी है, प्रथम स्थान पर आने वाली टीम से जो टीमें पराजित होती हैं उनके मध्य लॉटरी पद्धति का प्रयोग करके पुनः नॉकआउट कराया जाता है और इसकी विजयी टीम को द्वितीय स्थान दिया जाता है। यानी कि प्रथम स्थान पर जो टीम आई है उससे जो जो टीमें पराजित हुई हैं उन सभी के मध्य पुनः नॉकआउट पद्धति कराया जाता है लॉटरी पद्धति के आधार पर, और उसमें जो विजयी होता है उसको द्वितीय स्थान दिया जाता है। अब तृतीय स्थान किसको दिया जाता है, यानी जो दूसरा स्थान पर आया है, आने वाली दूसरे स्थान पर आने वाली टीम से जितनी भी टीमें पराजित हुई हैं, पहले नॉकआउट और दूसरे नॉकआउट को मिलाकर उनके मध्य एक नॉकआउट कराया जाता है और इसकी विजेता को तृतीय स्थान दिया जाता है। दोस्तों ये था आपका Bagnall wild elimination elimination tournament. इसको मूलर एंडरसन प्लेबैक मेथड भी कहा जाता है। इसकी खोज किया था मूलर ने, जो इंग्लैंड के प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी थे। दोस्तों यह नॉकआउट, ये मूलर एंडरसन प्लेबैक मेथड सबसे पहले नॉकआउट टूर्नामेंट में प्रयोग किया गया था, इसीलिए इसका भाग माना जाता है Bagnall wild एलिमिनेशन टूर्नामेंट का। जबकि ये अब लीग प्रतियोगिता में भी लीग और नॉकआउट दोनों में प्रयोग होता है, बट ज्यादातर यही आपका सही माना जाता है, क्योंकि परीक्षा में यही पूछा जाता है कि मुलर एंडरसन प्लेबैक मेथड किसको कहा जाता है या किसे प्रयोग होता है, तो Bagnall wild एलिमिनेशन टूर्नामेंट। अगर Bagnall wild एलिमिनेशन टूर्नामेंट नहीं देगा तो सीधे नॉकआउट सही होगा।
तो दोस्तों ये था नॉकआउट टूर्नामेंट के चारों प्रकारों के बारे में, हर एक टॉपिक के बारे में फुल डिटेल में। जैसा कि दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप नॉकआउट की किसी भी प्रकार के बारे में कोई भी सूत्र हो, चाहे फिक्सर बनाना हो, चाहे सिद्धांत हो, आप उसके बारे में एक सेकेंड में आंसर दे लेंगे। इसको आप नोट्स बना करके अच्छे से रख लीजिए, क्योंकि दोस्तों आज यदि आप किताब में पढ़ेंगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारा पोथी पत्रा मिल जाएगा, एकदम विस्तृत जानकारी दिया गया है, तो आपको उसको पढ़ने में बोरिंग सा लगेगा। मैंने बहुत ही कम समय में इसको शॉर्ट में एक्सप्लेन किया है, आप इसको नोट्स बना करके आराम से रख सकते हैं। एंड दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों जो कोई भी कमी होगी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, एंड वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, अपने ग्रुपों तक शेयर कीजिए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुँच सके, जिससे मुझे भी एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिसके माध्यम से मैं आगे अन्य वीडियो बना सकूँ। नेक्स्ट वीडियो यानी कि टूर्नामेंट का पार्ट थर्ड में आपका लीग टूर्नामेंट के बारे में होगा। जैसे कि लीग टूर्नामेंट दो प्रकार का होता है, सिंगल लीग और डबल लीग। इसमें फिक्सर बनाने की तीन विधियां होती हैं, साइकिल, टेबुलर एंड स्टेयर। और इसमें अंक देने की विधियां होंगी British, Canadian and American. And दोस्तों इसके अन्य भाग में कॉम्बिनेशन एंड चैलेंज टूर्नामेंट भी होगा, यानी फोर्थ पार्ट में। तो दोस्तों आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए इसे भी आप कमेंट में बता सकते हैं, उस सबको मैं पूरा करने की पूरी कोशिश करूंगी। यहाँ पे आपको K V S, N V S, C L T, U P T G T, जितने भी Physical education के कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उन सब के अकॉर्डिंग, चाहे वो B P Ed, A P Ed कुछ भी हो, उन सब में यदि आपका सिलेबस मिल रहा है तो मैंने चैनल पे बेफिक्र होकर वीडियो वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों इसके बाद सभी टॉपिक्स को सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा करने के बाद मैं very important important question answer लाऊंगी, जो आपके लिए वेरी हेल्पफुल होगा। तो दोस्तों
यदि आप चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय।